जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सब बहुत अच्छे से होंगे। दोस्तों एग्जाम्स बहुत करीब है और अब हमें seriously exam point of view से तैयारी शुरू कर देनी है। हम बात कर रहे हैं गोरखपुर के दीनदयाल उपाध्याय विश्वविद्यालय b.Ed फर्स्ट सेमेस्टर के पहले सब्जेक्ट्स, जिसका हम सब्जेक्ट कोड 101 कहते हैं, शिक्षा के मूल तत्व fundamentals of education के बारे में। इसमें हम इस वीडियो में क्या करेंगे, एक बहुत ही शॉर्ट वीडियो में ट्रेलर के रूप में देख लेते हैं यूनिट और वन और यूनिट और टू में कैसे प्रश्न पूछे जाते हैं और हमें टोटल क्या पढ़ना है। और इसके बाद दोस्तों एक वीडियो में यूनिट वन ख़त्म, दूसरे वीडियो में यूनिट टू ख़त्म, इस प्रकार से कंप्लीट पाँच वीडियो में आपका संपूर्ण सिलेबस ख़त्म कर देना है, बहुत ही सीरियस होके आपके एग्जाम्स पॉइंट ऑफ व्यू से। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं और बात करते हैं यूनिट वन के बारे में कि यूनिट वन एक्चुअल में है क्या, इसमें पढ़ना क्या है, शिक्षा के मूल तत्व ऐसे वो क्या बेसिक्स फंडामेंटल्स हैं एजुकेशन के, उसके बारे में जानेंगे। हम केवल यहाँ पे सिलेबस देखेंगे, एक्सप्लेन में इसको एक एक यूनिट में अलग से हम डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों यूनिवर्सिटी के ऑफिशियल वेबसाइट पे अगर जो आपका सिलेबस दिया गया है इंग्लिश में, उसको हमने यहाँ पे हिंदी में भी साथ साथ ट्रांसलेट कर दिया है ताकि आपके समझने में आसानी हो। दोस्तों हम यहाँ पे बात करेंगे शिक्षा के मूल तत्वों में पहले यूनिट की। तो पहला यूनिट क्या है, इंट्रोडक्शंस टू एजुकेशन, यानी कि क्या करना है, शिक्षा को परिचित करना है, आपको शिक्षा का परिचय देना है, इसके बारे में जानना है। अब शिक्षा के बारे में सबसे पहली चीज़ कि शिक्षा का कॉन्सेप्ट यानी कि शिक्षा की अवधारणा क्या होती है, what is the concept of education, और दूसरा व्हाट आर द मीनिंग्स. मैं यहाँ पे मीनिंग्स इसलिए कह रहा हूँ, व्हाट आर का यूज़ इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि जब आप एजुकेशन को पढ़ेंगे तो आप देखेंगे कि शिक्षा शब्द के कई तरीके से मतलब निकाले जाते हैं। ठीक है, चलिए मैं आपको शॉर्ट में दिखा देता हूँ। दोस्तों अगर हम वेरी शॉर्ट में बात करें तो एजुकेशन को हम मानते हैं कि कई शब्दों से इसकी उत्पत्ति हुई है, जिसको एडुकेटम हम लैटिन भाषा में मानते हैं कि ये एडुकेटम से बना है, कभी-कभी मानते हैं एडुकेयर से बना है और एडुक्यूरे से बना है। हम ऐसे मानते हैं कि एजुकेशन शब्द का जो उत्पत्ति हुई है वो इन शब्दों से मिलकर बना है। अब इन शब्दों से मिलकर बना है तो इनके अलग-अलग अर्थ होते हैं। यहाँ पे अगर आप शॉर्ट में देखेंगे तो आपके बुक्स में कुछ इस प्रकार से एक्सप्लेन किया गया है कि शिक्षा एक शब्द का अर्थ जो हम मानते हैं, हम ये मानते हैं कि शिक्षा का अर्थ है विकसित करना, विकास करना। अच्छा, विकास करने में भी कई चीज़ें, जैसे महात्मा गांधी ने कहा था कि शिक्षा से मेरा अभिप्राय है किसी बालक का सर्वांगीण विकास, यानी कि बुद्धि, मन, आत्मा और शरीर सबका विकास हम मानते हैं शिक्षा को। तो विकास के अंदर भी बौद्धिक विकास, मानसिक विकास और शारीरिक विकास, ये सारी चीज़ें बहुत ही डीप पढ़ी जाएगी। लेकिन मैं आपको यहाँ पे ये बताना चाह रहा था कि शिक्षा का अर्थ क्या क्या होता है। शिक्षा का अर्थ होता है विकसित करना, शिक्षा का होता है पालन पोषण करना, शिक्षा का अर्थ है नियंत्रण करना, शिक्षा का अर्थ होता है टू न्यूरिश, संवर्धन करना मतलब पॉलिश करना और उसको चम-, चमकाना, एक अच्छे व्यक्तित्व को उभारना, शिक्षित करना, प्रशिक्षित करना। दोस्तों ये जो शब्द है प्रशिक्षित करना, टू ट्रेन, टू ट्रेन बच्चों इसको आपसे बेहतर और कोई नहीं समझ सकता, क्योंकि b.Ed के बच्चे क्या कर रहे हैं, एक शिक्षा शिक्षक बनने के लिए ट्रेनिंग पा रहे हैं, तो आपको यहाँ पे शिक्षा अर्जन करना पड़ता है। तो शिक्षा का ये भी अर्थ होता है टू ट्रेन, बाहर निकालना, मतलब आपके अंदर की जो क्वालिटी है उसे बाहर निकालना, आपके ज्ञान को और बाहर निकालना, पढ़ाना, सीखना, आगे बढ़ना, ये दोस्तों सारे क्या होते हैं, ये सारे शिक्षा के अर्थ होते हैं। बहुत ही बेहतरीन तरीके से पढ़ा जाएगा। तो हम यहाँ पे सिलेबस देख रहे थे, फर्स्ट यूनिट का सिलेबस देख रहे थे, जिसमें पहला पॉइंट क्या था दोस्तों, concept and the meaning of education. और आपने मीनिंग बहुत ही शॉर्ट में देखा, हम करेंगे, हम बस हम बहुत बेहतरीन तरीके से पढ़ेंगे। पहले हम यहाँ पे समझ जाते हैं कि एक्चुअल में हमें पढ़ना क्या है, एक ट्रेलर वीडियो में। दूसरा दोस्तों अगर हम दूसरा बात करें, दूसरे यूनिट के दूसरे टॉपिक जो आपके सिलेबस में दिया है, it's nature and definitions. Nature मतलब एक शिक्षा की प्रकृति क्या होती है और डेफिनेशन मतलब शिक्षा की परिभाषा क्या होती है। तो दोस्तों अगर हम प्रकृति की बात करें तो क्या आप मानते हैं कि बच्चों शिक्षा एक ऐसी व्यवस्था है, ऐसी प्रक्रिया है जो जीवन प्रयत्न चलने वाली है। मतलब इंसान जब इस पृथ्वी पे पैदा होता है तो वो सीखना शुरू कर देता है, वो शिक्षित होना शुरू कर देता है, नए नए चीज़ों को, ज्ञान को अर्जन करना। अब जैसे हमें चलना कैसे है इसकी भी शिक्षा प्राप्त करनी एक शिक्षा के अंतर्गत आती है। देखिए पढ़ना लिखना ये तो हमारी साक्षरता लिटरेसी के अंदर आती है, लेकिन हम शिक्षा की बात करें तो यह एक शिक्षित इंसान कि खाना कैसे है, बड़ों से बात कैसे करना है, चलना कैसे है, ये सब एक चीज़ें क्या होती है, शिक्षा के अंतर्गत आती है। तो ये जीवन प्रयत्न, हमारी क्लासेस भले बंद हो जाए लेकिन हम सीखना नहीं छोड़ते। शिक्षा एक ऐसी प्रक्रिया है जो एक व्यवस्थित प्रक्रिया है। हम कोई चीज़ों को सीख के अपने अंदर उसको ढाल लेते हैं, उसको व्यवस्थित कर लेते हैं। शिक्षा व्यवहार का संशोधन है, आपके बिहेवियर को इम्प्रूव कर देता है, आपके व्यवहार को बेहतर बना देता है। शिक्षा एक प्रशिक्षण है, एक ट्रेनिंग है। शिक्षा सर्वांगीण विकास है, मतलब ओवरऑल डेवलपमेंट है। ये दोस्तों बात हो गई शिक्षा की प्रकृति की। हम इसको बहुत ही बेहतरीन तरीके से देखेंगे और इसके साथ ही साथ हम कुछ रेफरेंस भी देखेंगे। जैसे मैंने कह दिया शिक्षा सर्वांगीण विकास है, तो मैंने क्यों कह दिया, अपने मन से कह दिया? नहीं, मैंने अपने मन से नहीं कहा, मैंने इसको कहा क्योंकि महात्मा गांधी ने कहा था कि शिक्षा से मेरा अभिप्राय है बालक के सर्वांगीण विकास का है। तो जब हम इसको पहला यूनिट देखेंगे ना तो कंप्लीट इसी प्रकार से हम देखेंगे। हम पहले यहाँ पे सिलेबस को देख लेते हैं। इसी सिलेबस में दूसरा हमारा पॉइंट क्या था कि डेफिनेशन यानी कि शिक्षा की परिभाषा। तो अरस्तु महोदय ने क्या कहा था, स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मस्तिष्क का निर्माण करने का कार्य शिक्षा करती है। आपका बॉडी स्वस्थ है लेकिन इसके दिमाग स्वस्थ होगा, दिमाग बेहतर होगा, यह कौन कार्य करता है, शिक्षा करता है। आप जितने बेहतर शिक्षित होंगे उतना ही आपका दिमाग क्या होगा, स्वस्थ होगा, अरस्तु ने कहा था। जॉन डीवी ने कहा था शिक्षा मनुष्य की सभी क्षमताओं का विकास है जिनसे वह अपने पर्यावरण पर नियंत्रण रख सके और अपनी संभावनाएं पूरी कर सके। और स्वामी विवेकानंद जी ने कहा था व्यक्ति के आंतरिक पहलुओं की अभिव्यक्ति शिक्षा है। तो जब हम शिक्षा की परिभाषा देखेंगे तो हम इसको पॉइंट्स में डिवाइड कर देंगे। पहला पॉइंट कि भारतीय दार्शन, दर्श, दार्शनिक को के अनुसार शिक्षा क्या है, और दूसरा हम देखेंगे विदेशी दार्शनिकों के अनुसार। जैसे कि विवेकानंद हमारे कहाँ हो गए भाई, विवेकानंद हमारे भारतीय होंगे, जॉन डेवी क्या हो गए, वो भारत के बाहर गए। तो जब हम डेफिनेशन देखेंगे तो हम अलग अलग विद्वानों के मत के द्वारा देखेंगे। जैसे भारत के रविन्द्रनाथ टैगोर ने शिक्षा के बारे में क्या कहा, महात्मा गांधी ने शिक्षा के बारे में कहा कहा, हमारे उपनिषदों में शिक्षा के बारे में क्या लिखा गया है, इन सारी चीज़ों को देखा जाएगा। तो चलिए हम मूव करते हैं syllabus पे और syllabus को एक बार बेहतर से समझते हैं। चलिए बच्चों यहाँ आते हैं। तो हमने देखा कॉन्सेप्ट मीनिंग, हमने ये समझा, ठीक है, इस नेचर एंड डेफिनेशन। अब हम बात करते हैं meaning in broader and the narrow sense. Narrow sense और ब्रॉडर सेंस में शिक्षा का अर्थ क्या होता है। इसकी अगर हम हिंदी में बात करें तो व्यापक अर्थ, मतलब शिक्षा का एक व्यापक अर्थ कैसा है कि कैसे ये डेवलप करता है इंसान के मस्तिष्क की, मन की, कैसे आत्मा का ये विकास करता है। संकुचित शब्दों में देखते हैं तो विद्यालय के अंदर शिक्षा को कैसे प्राप्त करते हैं, इन सारी चीज़ों के बारे में पढ़ना है। और पहला यूनिट का जो आपका लास्ट पॉइंट है वो है दोस्तों लोकतांत्रिक जीवन के लिए शिक्षा का उद्देश्य, the aims for education, sorry the aims of education, the aims of education for the democratic life. लोकतांत्रिक जीवन के लिए शिक्षा का क्या उद्देश्य है कि कैसे हम शिक्षा प्राप्त करके अपने अधिकारों को जान सकते हैं, अपने हक को मांग सकते हैं, अपने सच्चाई के लिए लड़ सकते हैं, अपने सच्चाई को पा सकते हैं और अपने लिए एक इंसाफ, एक जस्टिस हम ज्ञात कर सकते हैं। तो ये है दोस्तों कंप्लीट फर्स्ट यूनिट की बात। Deendayal Upadhyay Gorakhpur BEd first year का फर्स्ट सब्जेक्ट पेपर 101 शिक्षा के मूल तत्व यानी कि fundamentals of education का पहला यूनिट। दोस्तों ये हो गया आपका syllabus. हम बेहतरीन तरीके से दोस्तों प्रॉमिस करता हूँ एक वीडियो में आपको ये कंप्लीट मैं बेहतर तरीके से समझाऊंगा, साथ ही साथ नोट्स आपको शेयर करूंगा अपने टेलीग्राम चैनल पे। लेकिन उससे पहले चलिए अब हम मूव करते हैं आपके दूसरे यूनिट की तरफ। दूसरा यूनिट क्या है दोस्तों, द फंक्शन ऑफ एजुकेशन। अब हमने यहाँ पे देखा कि क्या चीज़ें होती क्या है, अब शिक्षा कार्य कैसे करता है, द फंक्शन ऑफ एजुकेशन, इस शिक्षा के कार्य क्या है। तो मानव जीवन के लिए शिक्षा, मनुष्य के लिए शिक्षा कैसे बेहतर है। डेफिनेटली मैंने जितनी भी सारी चीज़ें बताई, मैंने मनुष्य के लिए शिक्षा को संदर्भ में रख के कहा, जैसे कि मनुष्य के आत्मा का विकास, मन का विकास, लोकतांत्रिक जीवन का महत्व, ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं मनुष्य से जुड़ी हुई है। लेकिन आपको ये भी जानना है कि समाज को कैसे शिक्षा बेहतर बनाता है, तो एक मनुष्य को कैसे वो सामाजिक व्यक्ति बनाता है, कैसे समाजीकरण करता है, कैसे समाज में शांति स्थापित करता है, कैसे समाज में एक आपस में प्यार और सद्भावना के जीवन बताने के लिए शिक्षा का महत्वपूर्ण है। हमें ये पढ़ना है आपके दूसरे यूनिट में। दूसरा है दोस्तों एजुकेशनल फॉर नेशनल लाइफ, अपने राष्ट्रीय जीवन के लिए राष्ट्रीय एकाकीकरण यानी कि नेशनल इंटीग्रेशंस, कैसे आप एक राष्ट्र को बेहतर बना सकते हैं, पूरे खुद में खुद को एक राष्ट्र की भावना विकसित कर सकते हैं। आपके राष्ट्र के जितने भी लोग हैं वो आपके हैं, वो अपने हैं, वो अपने घर की तरह हैं। इस भावना को आप कैसे विकसित कर सकते हैं शिक्षा के माध्यम से। और एजुकेशन इन द वर्ल्ड का कंटेक्स्ट यानी कि विश्व संदर्भ के लिए शिक्षा, नेशनल सॉरी इंटरनेशनल अंडरस्टैंडिंग, अंतर्राष्ट्रीय अवबोध के लिए शिक्षा। दोस्तों दोनों यूनिट बहुत ही बेहतरीन है, बहुत ही मज़ेदार है, बहुत ही मज़ा आ जाएगा आपको ये पढ़ के। तो इस वीडियो को हम यही ख़त्म करेंगे। अगली वीडियो दोस्तों आपके दो वीडियोस अगले तीन दो दिनों के अंदर, चलिए एक दिन हमका हमें और टाइम दे दीजिएगा।
आज मैं जब वीडियो अपलोड कर रहा हूँ उस डेट से नेक्स्ट तीन दिन के अंदर आपके दो वीडियो अपलोड किए जाएंगे और उस दो वीडियो में बेहतरीन तरीके से आपके दोनों यूनिट कंप्लीट किए जाएंगे। एक एक वीडियो में आपका एक यूनिट कंप्लीट किया जाएगा जिसमें बात की जाएगी, हमने नोट्स यहाँ पे तैयार कर रखा है, लाइए मैं आपको दिखा दूँ। बच्चों अगर मैं नोट्स की बात करूँ तो शिक्षा का अर्थ क्या होता है, शिक्षा का शाब्दिक अर्थ क्या होता है, शिक्षा की परिभाषा, शिक्षा की प्रकृति, शिक्षा क्यों आवश्यकता है, शिक्षा तथा साक्षरता में अंतर, विद्या अविद्या, ये सारी चीज़ें के नोट्स आपको मिल जाएंगे। हमने समाजशास्त्र की बात करी कि समाजशास्त्र का क्या अर्थ होता है, शिक्षा कैसे समाजशास्त्र को बेहतर बनाती है, इसका फायदा जो नेशनल की बात करी कि राष्ट्रीय एकीकरण, राष्ट्रीय नेशनल इंटीग्रेशन क्या होता है, कैसे हमारे देश के अंदर हिंदू हो या मुस्लिम हो या सिख ईसाई हो, जब बात एक देश की आती है तो सब हम सब सब भेदभाव भुला के, सब राजनीतिक या फिर जाति धर्म की भेदभाव भुला के हम सब एक तिरंगे को लेके खड़े होते हैं, कैसे एक भारतीय के रूप में अपने आप को प्रदर्शित करते हैं, इसकी बात हो, चाहे हम बात करें अंतर्राष्ट्रीय अवबोध की बात, राष्ट्रीय अवबोध की बात करें कि कैसे हम भारतीय अंतर्राष्ट्रीय में भी अपना प्रेजेंस वहाँ पर दिखाते हैं, इन सारी चीज़ के वीडियोस रेडी हैं दोस्तों, बहुत जल्द आपको मिल जाएंगे। आपको करना क्या है इसके लिए, आपको करना क्या है दोस्तों, आपको सिंपल से काम करना है कि चैनल को सब्सक्राइब करके चैनल से जुड़ जाइए और डिस्क्रिप्शन में एक टेलीग्राम का लिंक होगा जहां पे गोरखपुर विश्वविद्यालय के बच्चे जुड़े हैं, b.Ed के बच्चे जुड़े हैं, थोड़े बहुत बच्चे जुड़े हैं। हमें बहुत हमें क्वालिटी स्टूडेंट चाहिए, क्वांटिटी नहीं, हमें नंबर्स नहीं बढ़ाना, अच्छे बच्चे चाहिए जो टेलीग्राम से जुड़कर एक साथ पढ़ें, ताकि मैं जो नोट्स होता है ना मैं यहाँ पे इजीली प्रोवाइड करा सकता हूँ। ठीक है, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा बस सिंपल सा काम करिए, चैनल को सब्सक्राइब करके चैनल से जुड़ जाइए, टेलीग्राम से जुड़ जाइए और वीडियो को लाइक कर दीजिए, दूसरों तक शेयर कर दीजिए। और दोस्तों अगली वीडियो देखना ना भूलें, जिस वीडियो में हम बात करेंगे आपके पहले पेपर का पहला यूनिट कंप्लीट ख़त्म करेंगे, जिसमें हम देखेंगे शिक्षा के इंट्रोडक्शंस के बारे में, शिक्षा का अवधारणा, उद्देश्य, उसकी परिभाषाएं, सारी चीज़ों को डिस्कस किया जाएगा। इस वीडियो को फिलहाल इतना ही ख़त्म करते हैं दोस्तों। बहुत बहुत शुक्रिया आपका इस वीडियो को देखने के लिए। यह वीडियो कैसी लगी, जानकारी कैसी लगी और आप कितने एक्साइटेड हैं अगले वीडियो के लिए, कमेंट में ज़रूर बताएं दोस्तों। मुझे आपकी कमेंट का बेसब्री से इंतजार रहेगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अपना खूब ख्याल रखिए, पढ़ते रहिए, चैनल से जुड़े रहिए, टेलीग्राम से जुड़ना ना भूलें दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।